नविका जी, योगी आदित्यनाथ जी का बयान हिंसक बयान है, लोकतंत्र में इसकी कोई जगह नहीं है। आ, कटोगे बटोगे, आ, ये किस तरह की मानसिकता है? एक मुख्यमंत्री की ये भाषा, आ, हमें ये एक्सपेक्टेशन नहीं था, लेकिन हाँ, इस तरह की भाषा पहली बार वो प्रयोग नहीं कर रहे हैं, वो निरंतर करते रहते हैं। आ, क्या आपको लगता है कि ये मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सही भाषा है और इस तरह की भाषा का प्रयोग उन्हें भारत के लिए करना चाहिए? यहाँ तो हम लोग बहुत अरसों से हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सब लोग साथ रहते हैं। बहराइच, बहराइच का दंगा एक स्पष्ट परिणाम है कि किस तरह एक शांतिपूर्ण जगह प्रशासन की वजह से आपने दंगा होने दिया, आ, मौतें हुई, कस्टोडियल डेथ्स निरंतर बढ़ रही हैं। हमने देखा है कि चाहे अमन गौतम हो, मोहित पांडे हो, चाहे मंगेश यादव हो, निरंतर क्यों सरकार अपना अनुशासन, अपना कंट्रोल खो रही है? तो मुझे लगता है कि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री लोकसभा की हार से बहुत घबराए हुए हैं और इस तरह के नारे देकर हाँ ये कहीं ना कहीं ध्यान बटाना चाहते हैं कि हमारा काम क्या है। आप देखिए, जो हमारा अधीनस्थ सेवा चयन आयोग है, रोज उसके सामने लोग धरना देते हैं, एक भी नियुक्ति नहीं हुई। आपने कहा था कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में आप नई सूची लाएंगे, आप वो सूची नहीं लाए। मुख्य सेविकाओं को आप परीक्षा के परिणाम नहीं दे रहे हैं, आंगनवाड़ी को समय पर तनख्वाह नहीं मिल रही है, बहुत सारी मुश्किलें हैं। तो इस नारे का क्या मतलब है वो बेहतर समझ सकते हैं, बाकी जनता जागरूक है। ये नारा भी कि संविधान बदलेगा, I am sure कि अभी अन्य लोग इस पर बोलेंगे, हमने नहीं दिया था, ये भारतीय जनता पार्टी के ही सांसद ने दिया था।
नाविका,
और ये आकलन जब कर लिया गया, आपने खुद आंकड़े बताए थे कि पिछड़े, दलित, अल्पसंख्यक, उनके नंबर्स क्या हैं, तो अगर जनगणना होने वाली है, सेंसस होने वाला है, तो हम तो संसद में भी यही कहेंगे कि जातीय जनगणना हो। ये लोगों के बांटने का नहीं, जोड़ने का एक बहुत बड़ा प्लान है, क्योंकि जब तक आप लोगों को उनका अधिकार उनकी जनसंख्या के हिसाब से नहीं देंगे या एक उनका सामाजिक आर्थिक आकलन नहीं करेंगे, तब तक आप कैसे अपने विभिन्न नीतियों को उन क्रियान्वयन करेंगे।
ये कितना लंबा ओपनिंग स्टेटमेंट है, दो मिनट तीन मिनट हो गए।
तो मेरा यही सवाल है, सवाल योगी आदित्यनाथ से होना चाहिए और हम बिल्कुल भी घबराए नहीं हैं।
चलिए जूही जी, आपने आपने कहा और मैंने बहुत समय दिया। Shehzad poonawala जी आज बहुत दिनों बाद जूही जी आई हैं तो मैंने उन्हें एक्स्ट्रा समय दिया महिला कोटा में से, लेकिन जवाब दीजिए, जवाब दीजिए, क्योंकि वो कह रही हैं कि उनका बांटने का नजरिया नहीं है, उनका नजरिया है लोगों को एम्पावर करने का।
पर नाविका, नाविका जी, अगर Samajwadi Party का ही अगर पर प्रिंसिपल अपनाया जाए तो मुस्लिम्स हैव फर्स्ट राइट, तो ये तो महिलाओं के आगे मुस्लिम को रखते तो मेरे भी समय की चिंता कीजिएगा आप, इन्हीं के प्रिंसिपल के हिसाब से।
इससे क्या दिक्कत हो सकती?
अब देखिए मैं बात रखता हूँ, इन्होंने कहा कि योगी जी का बयान बड़ा हिंसक बयान है, मतलब united we stand divided we fall, जो लगातार ये लोग अंग्रेजी सीखने वाले बोलने वाले लोग बोलते हैं, ये योगी जी बोल दे या सरसंघचालक जी बोल दे तो ये हिंसक बन जाता है, पर जिनके बयान में बाकायदा क्योंकि बड़े चाचा ने तो सीजेआई को गाली दी थी, छोटे चाचा ने पिटेंगे बोला, वो हिंसक बयान नहीं है। वोट जिहाद वाला बयान हिंसक नहीं है, वो तो शांति का पैगाम है, पर बटो मत ये कहना ये तो नफरती बोल है। हिंदुओं को जाति और भाषा में बांटना ये तो बहुत पुरस्कृत करने वाला काम है, परंतु अगर हम मुस्लिमों की जातियों के बारे में बोल देंगे तो ये पिटने वाला काम है। यही मानसिकता है। और नफरती बयान, नफरती बयान जो है, हिंदू हिंसक होता है, देवता भगवान नहीं होता, मंदिर जाने वाले लड़की छेड़ते हैं, हिंदू टेरर होता है, हिंदुत्व आईसिस होता है, छब्बीस ग्यारह हिंदू टेरर है, द्वारका नाटक है, कृष्णा ने अर्जुन को जिहाद सिखाया, हिंदू डर्टी वर्ड है, सनातन समाप्त है, राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा नाच गाना है, कहाँ पैदा हुआ राम, राम मंदिर बेकार, रामचरितमानस पोटेशियम साइनाइड, राम मंदिर गुलामी की निशानी, ये तो सब सुंदर सॉन्ग्स है, ये तो मोहब्बत के पैगाम है। अगर यही बात अगर किसी और धर्म के बारे में बोल दो, फिर देखिए क्या प्रतिक्रियाएं आती है। आखिरी बात मैं केवल इतना कहना चाहता हूं, उन्होंने आरक्षण और संविधान की बात की। नाना पटोले ने अभी कहा है आरक्षण खत्म होना चाहिए, Rahul Gandhi ने आरक्षण खत्म करने की बात बोली है। इकयासी में नेहरू ने लेटर लिखकर आरक्षण खत्म करने की वकालत की, अस्सी टू नाइंटी में मंडल का विरोध राजीव और इंदिरा ने किया और कहा कि बुद्धों को आरक्षण मिलता है। चार से चौदह के बीच जामिया और एएमयू में आरक्षण खत्म किया और आज भी ओबीसी का आरक्षण मुसलमानों को देने की कवायद कर्नाटका से बंगाल तक की जा रही है। इसलिए मैं जूही जी से स्पेसिफिक जवाब चाहता हूं, नाना पटोले ने कहा आरक्षण समाप्त होगा, उसके हक में है या खिलाफ है, और मुस्लिमों की जातियों पर क्यों नहीं बोलते आप?
जी जी।
जूही जी 30 सेकेंड्स काउंटर।
आरक्षण की सुविधा संविधान में दी गई है, न वो समाप्त होगा न कोई उसको समाप्त कर सकता है। Samajwadi Party की मैं प्रतिनिधि हूँ, Samajwadi Party की प्रवक्ता हूँ, तो बिल्कुल स्पष्ट आपको जवाब देती हूँ। जब जाति जनगणना की आप बात करेंगे तभी तो आप जातियों को गिनेंगे ना, तो जाति जनगणना स्वीकार कर लीजिए, सेंसस आपने अनाउंस कर दिया है। साथ ही आ, हर जाति अपने संख्या के हिसाब से गिन ली जाए, उनके आर्थिक और सामाजिक स्थिति का आकलन कर ले, महिला आरक्षण भी आप लागू कर दें, जिससे आपने महिलाओं का बहुत मजाक उड़ाया, उनकी भावनाओं का।
एक छोटा काउंटर,
तो अब सेंसस आ रहा है, परिसीमन होगा जैसा कि आपने कहा है, जल्दी से जल्दी इसको कर दें, इसको 28 तक क्यों ले जा रहे हैं, और पहले कर दें, 21 से ये पेंडिंग है। बाकी आरक्षण न Shehzad समाप्त कर सकते हैं, न मैं समाप्त कर सकती हूँ, न होना चाहिए, क्योंकि
एक छोटा काउंटर क्योंकि उन्होंने लंबा बोल दिया है।
लेकिन आपने
जो हजारों
एक सेकेंड,
सवाल नहीं पूछा।
साल से एक प्रथा चल रही है जिसमें हमने समाज के खड़े हुए हाशियों
कांग्रेस पार्टी ने जब कहा यह समाप्त होगा, चाहे वो Rahul Gandhi हो चाहे वो नाना पटोले हो, आपने सवाल नहीं पूछा। लेकिन पूरा लोकसभा चुनाव इस बात पे लड़ा गया कि कहीं ना कहीं गृह मंत्री के बयान को तोड़ मरोड़ कर।
जी नहीं, वो तहसीन जवाब देंगे नविका जी, वो तहसीन जवाब देंगे, मैं अपना जवाब दूंगी।
आधा तोड़ मरोड़ कर फेक क्लिप्स फैलाकर, पर जूही जी ने क्योंकि दो तीन महत्वपूर्ण विषय को उठाया, तो ये जो बात है ना कि आरक्षण समाप्त नहीं हो सकता चाहे कुछ भी हो जाए, ये बात जाकर नाना पटोले Rahul Gandhi को तो समझाई दीजिए।
जी जी।
और कास्ट सर्वे तो कर्नाटका में हो रखा है, कब जारी करेंगे वो? आपकी तो वो sir, please please ma'am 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 आपने बहुत लंबा बोला।
जी जी मैं समझा दूंगी, मुझे ख्याल से तहसीन समझा देंगे, तहसीन समझा देंगे।
नहीं नाविका, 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 she spoke so long, अभी काउंटर का समय नहीं।
आप लोग आपस में बात कर लीजिए, क्योंकि हम मुद्दों पर बात करते हैं और मुद्दों पर बताइए।
नाविका, नाविका प्लीज इंटरप्ट।
एक एक
आप बताइए कि नौकरियों में आरक्षण
नाविका ऐसे नहीं हो सकता,
एक एक करके, एक एक
क्यों नहीं मिल रहा है, आप बताइए कि
नाविका ऐसे फॉर्मेट नहीं।
करके जूही जी, जूही जी एक एक
अनुप्रिया पटेल को चिट्ठी क्यों
नाविका जी उनकी आपने बहुत समय दे दिया ऑलरेडी, अब उनको सुनना भी पड़ेगा ना, ऐसे थोड़ी कि एक
करके मैं आपको समय दूंगी। Shehzad अपनी बात
क्यों नहीं नियुक्तियां दे रही है, इस पर बात।
तरफा चलता रहेगा ना। Navika, this is not the right way.
चलिए, आप, आप बोलिए, आप बोलिए।
अब डिस्टर्ब हो रहा है तो देखिए नाविका जी, इंडिया अलायंस की सरकार हिमाचल में, इंडिया अलायंस की सरकार कर्नाटका में, इंडिया अलायंस की सरकार बंगाल में, करके दिखाइए ना वहां पे। और आखिरी बात मैं केवल कहना चाहता हूं कि मैंने स्पष्ट सवाल पूछा, मुसलमानों में भी कई जातियां हैं, अंसारी, धोबी, घोसी, हलालखोर, जुलाहा, उनके लिए कब बोलेंगी जूही जी कि मुसलमानों की जातियों
उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है, आप भी कर कर दिखाइए। हम तो भारतीय जनता पार्टी से सवाल पूछ रहे हैं, हम उत्तर प्रदेश की बात
नहीं, वो
को जो भेदभाव सहना
कर रहे हैं,
बटना नहीं
पड़ता है?
चुनाव जीते हैं, हमें बता दीजिए ना कि
चाहिए, वो बटना नहीं चाहिए क्योंकि वो वोट बैंक है।
जूही जी लगातार नहीं बोल सकती है आप डिबेट में।
अगर, अगर बटना है तो हिंदू सिर्फ बटे, जातियों में बटे, तमाम तरीके से बटे। लेकिन तहसीन पूनावाला जी, सवाल आपसे है और सवाल ये पूछना चाहती हूं मैं आपसे, जनगणना करानी है तो जनगणना तो हुई हुई है कर्नाटक में, रिपोर्ट क्यों नहीं बाहर कर देते? सवाल, सवाल ये है कि आप कहें तो सत्यवचन, बीजेपी कहे तो ये आ, मारने काटने की बात। मैं पूछना चाहती हूं, क्या इस देश में सबको एक साथ नहीं खड़े होना चाहिए? बटेंगे तो कटेंगे तो यूनिवर्सल ट्रूथ है। हम भारतीय लोग अगर आपस में मिलकर रहेंगे तो हम आ, दुनिया का मुकाबला कर सकेंगे। हम इसको सिर्फ हिंदुओं के लिए क्यों देखते हैं? हम इसको सारे, सारे इस देश के नागरिकों की तरफ से क्यों नहीं देखते? और अगर जातियों की बात, जिसकी जितनी संख्या बारी उसकी उतनी हिस्सेदारी, अगर आप ये कह रहे हैं तो ये भी तो बांटने वाली राजनीति है ना। आप गिनेंगे, बांटेंगे सबको और उसके बाद बताएंगे कि भाई तुम्हें इतना मिल रहा है, उसे इतना मिल रहा है, दोनों के बीच में प्रतिस्पर्धा बढ़ेगी और एक तरफ से मोहब्बत की बात तो होगी नहीं। तो तहसीन पूनावाला, आप कहें सत्यवचन, बीजेपी कहे तो पिटेंगे।
Thank you Navika जी, आपके शो में मुझे शिरकत करने का मौका मिला। एक चीज मैं फैक्ट चेक करा दूं नाविका जी कि कर्नाटका में कास्ट सेंसस नहीं हुआ है। जो हुआ है वो कास्ट सर्वे, जो हुआ है वो सर्वे है, और सर्वे और सेंसस पे जमीन आसमान का अंतर है। आप एक बहुत सीनियर पत्र, पत्रकार होते हुए आप जानते हो, सेंसस is constitutionally होना चाहिए, survey is not a constitutional mandate. ये सबसे पहली बात है। दूसरी चीज हम उस पे आते हैं। अभी मैं टाइम्स ऑफ इंडिया पढ़ रहा था, मैं दोबारा से उसे चेक कर रहा था, 2025 में सेंसस करवाया जाएगा। क्या माननीय प्रधानमंत्री जी कास्ट सेंसस करवाए गए, हाँ या ना? इसमें आपको अगर जो बीजेपी के प्रवक्ता है मुसलमान कास्ट की करना है, किसी और कास्ट की, आप ऑल पार्लियामेंट्री मीटिंग बुलाकर उसमें क्लैरिफाई कीजिए। इसमें बात क्यों से, इसमें ना जूही जी करवा सकती है ना तहसीन करवा सकता, करवाने वाले तो Shehzad की पार्टी है, तो उसको ऑल पार्टी मीटिंग बुलाते करवाइए, यहां वहां की बातें ना कीजिए। तीसरी चीज और बहुत इंपॉर्टेंट चीज, बटेगे तो कटेगे, कौन काटने वाला है? जब योगी आदित्यनाथ जैसे एक सक्षम मुख्यमंत्री है, मोदी जी और अमित शाह जी जैसे सक्षम प्रधानमंत्री और गृह मंत्री, उसके बावजूद कोई काटेगा। इसलिए मैं आपके माध्यम से आवाम को कहना चाहता हूं, ना हिंदू को बटना है ना मुसलमान को बटना है, एक साथ रहना है, क्योंकि काटने वालों में फायदा सिर्फ भारतीय जनता पार्टी का होता है कटने के बाद।
हम्म। अच्छा।
मैंने रामगोपाल मिश्रा जी के परिवार के बारे में आपके चैनल पर देखा था, बहुत ही गरीब परिवार से आते हैं, इससे मैं अपनी बात समाप्त करता हूं। ये सोचिए, जो व्यक्ति की मृत्यु हुई, मुझे बहुत दुख हुआ रामगोपाल मिश्रा जी की मृत्यु हुई वहां पर बहराइच उत्तर प्रदेश में, लेकिन वह गरीब परिवार से आते, कोई भी नेता किसी भी दल का हो, उसका बेटा उसकी बेटी नहीं होते दंगे में, होते गरीब।
ओ।
गरीबों को मारने पर फायदा कौन सी पार्टी का होता है ये आप सब जानते हो। किसके बच्चे विदेश में होते और किसके बच्चे यहां पर दंगों में शामिल होते। इसलिए हमें कहना है कि भारतीय जनता पार्टी की बातों पर नहीं आना है, भारतीय जनता पार्टी को भगाना है। और प्रधानमंत्री जी ये क्लैरिफाई करें कास्ट सेंसस होगा या नहीं होगा और 2011 का डेटा कब रिलीज होगा,
बहुत इंपॉर्टेंट क्लैरिफिकेशन है। तहसीन ने राम गोपाल मिश्र का अपमान किया है, वो दंगाई नहीं था। तहसीन ने चिपड़ी चुपड़ी बातें करते करते, सुनिए बीच में मत बोलिए, अब मैंने आपको इंटरप्ट नहीं किया।
कैसे?
उन्होंने कहा कि बच्चे जो दंगों में शामिल होते हैं वो गरीबों के होते हैं, मतलब कि राम गोपाल मिश्र जिसकी जान चली गई उसको दंगाई बोल रहे कांग्रेस वाले, उसकी जान चली गई उसको दंगाई बोल रहे, मतलब कि वो जो दंगा, जो असलियत में हत्यारे हैं, जो सैफ और फयाज क्या क्या नाम थे उनके, उनको कैसा सुरक्षा कवच तहसीन पूनावाला ने दिया, ये इनकी मानसिकता है। दूसरी बात, मेरी बात पूरी हो जाने दीजिए, डोंट इंटरप्ट, मैंने इंटरप्ट नहीं किया।
मुझे उसका जवाब देने का राइट टू क्लैरिफिकेशन चाहिए,
दूसरी बात, कास्ट सर्वे करवाया था ना बिहार में, हाँ तो आप क्लैरिफाई कीजिए अपने समय पर, मैंने भी चुप रहकर सुना ना आपकी बात, बहुत सारी चीजें आपने बोली।
मुझे राइट टू क्लैरिफिकेशन चाहिए नाविका जी।
कास्ट सर्वे ही बिहार में करवाया ना आपने, वहां पर तो धोती कुर्ता फाड़ कर कास्ट सर्वे करो बोला ना, तो ये धोती कुर्ता फाड़ कर कर्नाटका में तो हो चुका है, तो उसको जारी करो ना। और बंगाल में टीएमसी ने ऑन रिकॉर्ड कास्ट सेंसस के खिलाफ बोला, नॉट सर्वे। तो दूसरी बात बोलिए टीएमसी को कब लात मारकर भगाएंगे। और तीसरी बात, भाई साहब बाकी सब तो छोड़ दो, आप तो खड़गे जी को भी दरवाजे के बाहर खड़े कर दिए, आपने कुमारी शैलजा को भी चुनाव के दरवाजे के बाहर खड़ा कर दिया, आपने तो आंबेडकर जी की तस्वीर को जमीन पर रख दी। भाई खड़गे जी को पहले कमरे में बिठाओ, फिर आप चिंता करो उनके अधिकार की। सबसे ज्यादा दलित विरोधी पार्टी अगर कोई है वो कांग्रेस है, और आपने राम गोपाल मिश्रा का अपमान किया है। आपकी नेत्री ने एक बार ट्वीट भी नहीं किया, आप माफी मांगे राम गोपाल मिश्रा से।
तहसीन जवाब।
नाविका जी, मुझे क्लैरिफिकेशन के दो दो चीज, थैंक यू. मैं दोबारा से कह रहा हूं, कोई भी हिंसा होती है, कोई भी दंगा होता है, गुजर शहीद होने वाले सिर्फ गरीब होते, चाहे वो किसी भी धर्म के हो। जिन्होंने राम गोपाल वर्मा, जिन्होंने राम गोपाल मिश्रा जी की हत्या की, उन लोगों को कड़ी सी कड़ी सजा मिलनी चाहिए, वो हत्यारे हैं। लेकिन उसी के साथ जो वहां का प्रशासन है, जो वहां के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है, जो वहां की एसपी है, उस पर अब तक कार्रवाई नहीं हुई।
अच्छा।
क्यों?
अच्छा,
क्योंकि वो दंगे में वो लोग, वो एडमिनिस्ट्रेशन इन्वॉल्व था, वो चाहता था शायद दंगा हो, इसी वो चाहते थे वहां पे वायलेंस हो, इसीलिए क्या कि किसी पार्टी का वहां पर फायदा हो, उन पर क्यों एक्शन नहीं हुआ?
ये दंगा कैसे कह रहे? कितने कितने दूसरे समाज समाज के लोग मारे गए? राम गोपाल मिश्रा मारा गया, सामने कितने लोग मारे गए?
नाउ तीसरी चीज,
ये दंगा दंगा क्या है भाई? राम गोपाल मिश्रा की मौत हत्या थी, ये सोची समझी सुनियोजित हत्या थी जिहादियों के द्वारा।
राम गोपाल मिश्रा जी के लिए इंसाफ के लिए मैं Navika ji, I can not participate in a show like this.
आप जिहादियों के हरकतों को दंगा बोलकर बचाव कार्य कर रहे हैं,
Navika ji, I can not participate. I will leave if there going to be this kind of tamasha.
ये क्या है तरीका? दंगा कहां हुआ?
दंग
Navika ji, मैं
वहां दंगा कहां हुआ?
सवाल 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 सीधा है।
आपके शो पे आता हूं। Navika ji, I am not here for this.
Tehseen Poonawalla, Tehseen Poonawalla,
Navika ji, this is not fair. I am not interested if this is, नहीं ये गलत है। You can not, you have to control it, you have to control it Navika ji. This is not what we are here for.
आप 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 शो पर तो मत बटिए, Show पर तो मत बटिए, मत बटिए।
We are not here for this drama. No, I am requesting you, we are not here. Please, when we talk, first, no, Navika ji, एक चीज मुझे क्लैरिफाई करनी है। फर्स्ट शो का एक पैटर्न होता है, उसमें हमें कम समय मिलता है, उसमें बीजेपी के प्रवक्ता चिल्लाते, ये बंद होना चाहिए। Let us be fair to each other.
आप अपनी बात, आप अपनी बात
It's not fair.
मैंने एक
Let
पूरी कीजिए।
सवाल पूछा,
अच्छा,
us have a fair discussion.
दंगा कहां था वो?
आपने आप आप आपको मैं counter का समय दे रही हूं Shehzad, आप पहले पूरी बात सुन लीजिए,
Thank you Navika ji, thank you Navika ji.
मैंने तो उसी के बाद दिया, आपने मौका दिया तब बोला।
उसके बाद काउंटर। तहसीन, तहसीन,
ये विक्टिमहुड कार्ड क्या है?
तहसीन जी अपनी बात खत्म करिए।
Ram Gopal Mishra ji एक बेहद, thank you, Ram Gopal Mishra ji जिनकी हत्या हुई, जिन दरिंदों ने उनकी हत्या की, उनको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए।
दरिंदे बहुत
लेकिन वो एक गरीब परिवार से आते हैं, चाहे हिंदू हो या मुसलमान हो, चाहे क्रिश्चियन हो या सिख हो, आदमी हो या औरत हो, हर एक हिंसा में गुजरने वाला, शहीद होने वाला सिर्फ गरीब होता है। कोई भी नेता का बच्चा नहीं होता, ना बीजेपी के नेता का बच्चा, ना ओवैसी के पार्टी के बच्चे के नेता के बच्चे
अब मैं बोल सकता हूं,
लेकिन तहसीन,
अब एक वाक्य बोल सकता हूं, एक
होते, सिर्फ गरीब।
लेकिन
वाक्य।
और हमें इसके खिलाफ खड़ा होना है।
तहसीन पूनावाला।